गुलदाउदी के फूल जब एक बार खिलते हैं तो महीने भर तक आपके गार्डन की शोभा बढ़ाते रहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब वह फूल कुछ सूखे सूखे से, मुरझाए से और डिसकलरेशन टाइप से नज़र आते हैं। इन फूलों को क्या करना चाहिए? सूखने के बाद कट कर देना चाहिए, नए फ्लावर के लिए वेट करना चाहिए या फिर गमले में ऐसे ही छोड़ देना चाहिए। आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि गुलदाउदी के सूखे हुए फूलों का आप क्या करते हैं, किस तरीके से केयर करते हैं, अपने पौधे को किस तरीके से बचा सकते हैं और अगले साल के लिए किस तरीके से तैयार कर सकते हैं। आपने देखा होगा जब जुलाई एंड हो रहा था, मैंने गुलदाउदी के पौधे का आपको बताया था किस तरीके से हमने खाद डालकर पुराने पौधे को तैयार किया था। जब गुलदाउदी या ऐसे किसी भी प्लांट को हम बचा लेते हैं, सिर्फ दो तीन महीने तक ही बचाना होता है, उसके बाद धीरे धीरे वह पौधा ग्रो होने लगता है। बहुत ही आसान विधि भी है, कोई अलग से आपको कुछ नहीं करना पड़ता। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि किस तरीके से मैंने अभी जो पोर्चुलाका है उसे दो तीन महीने से बचा कर रखा है, यानी अभी जैसे ही बसंत ऋतु स्प्रिंग फॉल के बाद उसमें एक अच्छा सा पोषक तत्व दे करके हम Flowering लेना शुरू कर सकते हैं। देखिए ये गुलदाउदी का फूल है, महीने भर से ऐसे ही खिले हुए हैं और अब इसके पत्ते में फंगस की भी प्रॉब्लम हो रही है। फूल भी आपको कुछ बेजान से नज़र आ रहे हैं। यदि आपके पौधे के साथ भी ऐसा है कि आपने बहुत दिनों से गुलदाउदी लगाया है और वह खिल चुके हैं एक बार, एक ब्रांच पर पूरे Season में एक ही बार Flowering होती है, आपको क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। यदि छोटी-छोटी कलियाँ भी इसमें अभी हैं और आपको लगता है ये फूल खिलेंगे तो उन्हें भी आपको काटना पड़ेगा। ये कलियाँ खिलेंगी नहीं, देखिए कुछ इस तरीके की, ये ऐसे ही रहे, रखे रखे मुरझा जाएंगी। आप ऊपर से दो तीन इंच तक कट कर दीजिए, यानी नीचे से दो या तीन इंच ही आपको छोड़ना है प्लांट को और इसे कट कर देना है। इन कलियों को भी कट कर देना है और जो पत्ते सड़े गले से नज़र आते हैं, नीचे आप देख रहे हो जैसे जो पत्ते नज़र आ रहे हैं, उन्हें भी कट कीजिए। देखिए मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि यहाँ से मैंने कट किया था, आप लोगों को इसका वीडियो देखना है तो मैं लिंक दे दूँगी किस तरीके से कट करके और इस पुराने प्लांट को हमने तैयार किया था नई Flowering के लिए। एक और गुलदाउदी का पौधा है जो अक्टूबर नवंबर में अच्छे से Flowering करता रहा। नवंबर एंड में मैंने इसे कट कर दिया था और देखिए इसमें अब कलियां भी बनने लगी हैं। इसमें दोबारा फूल आ रहा है इस Season में। यदि आपको दोबारा फूल चाहिए अपने पौधे के लिए तो जो तरीका मैं बता रही हूँ ये आप तरीका अपनाएं। मार्च तक अभी इसमें बहुत अच्छी Flowering होगी। जब बरसात का समय आएगा उस समय ही दो तीन महीने आपको इसे बचा करके रखना है। तब तक ये पौधा इतना बड़ा हो जाएगा कि आप दो दो इंच की कटिंग बहुत सारी तैयार कर सकते हो।
गुलदाउदी हो या गेंदे का फूल हो, जितनी बार हम कटिंग से लगाते हैं बहुत ही अच्छी Flowering करता है। ये मैं अपने अनुभव से आपको बता रही हूँ। जैसे मेरे गेंदे का फूल आप देख रहे हो, जब से गेंदे का Season शुरू हुआ है मैंने कट करके लगाया है और अभी तक मेंटेन किया है वैसे ही। कई लोग आप लोग पूछते भी हो कि मैम आपका गेंदा ख़राब नहीं होता। यही रीज़न है कि कटिंग, कुछ पौधे ऐसे हैं जिनकी छोटी-छोटी कटिंग जब आप लगाते रहते हो तो उसमें उस ब्रांच पर Flowering बहुत अच्छी होती है। इसलिए इस गुलदाउदी को मैंने कट कर दिया था और देखो दोबारा इसमें कलियां बनने लगी हैं। और केयर भी वैसे ही करना है जैसे सभी प्लांट की करते हैं, कुछ अलग से केयर नहीं करना, बस छोटी सी चीज़ें क्या नहीं करना ये मालूम हो जाए तो हम पौधे को बहुत आसानी से बचा सकते हैं। अब आप अपने पुराने पौधे को कट कर दीजिए, नीचे से दो या तीन इंच ही आपको छोड़ देना है। ये देखिए ये पोर्चुलाका है जिसे मैंने बचा कर रखा था। अब जैसे ही अ, अ, फैब ख़त्म होगा मैं इसमें एक अच्छे से अच्छा सा कोई पोषक तत्व दे दूंगी और ये पौधा रेडी हो जाएगा Flowering के लिए। बहुत ही आसान होता है इन परमानेंट पौधों को बचा करके रखना। यदि आप भी अपने गुलदाउदी के पौधे को जाहिर है बचाना चाहते होंगे तो जिस तरीके से मैं बता रही हूँ ख्याल रखिए। आप कट करने के बाद एक चीज़ ध्यान रखिए कि इसे धूप में नहीं रखना है, ऐसी जगह पे रख दीजिए जहाँ सेमी शेड आता हो, क्योंकि वैसे तो सर्दी में धूप कम ही निकल रही है, लेकिन यदि आपके यहाँ तेज़ धूप है तो ऐसी जगह रखिए जहाँ फिल्टर्ड सनलाइट हो। पानी का भी आपको ध्यान रखना है, पानी स्प्रे से दिया करें। यदि एक बार पानी दे दिया तो तीन चार दिनों तक रुक जाएं। आप देख रहे हैं मिट्टी किस तरीके से है। देखिए इसको मैं कट कर दूंगी। जो पत्ते सूख गए हैं, पत्ते खराब हो गए हैं, आपको लग रहा है कि ये फंगस क्रिएट करेंगे, उन पत्तों को भी आप ज़रूर काट दें। और जो छोटी-छोटी कलियां हैं वो कभी भी खिलेंगी नहीं, उन कलियों को भी आप कट कर दें। यानी कि ऊपर से यदि आप कट करेंगे और जब हम fertilizer देते हैं तो पौधा जो है वह नीचे से फैलता है, अपनी एनर्जी जो है जड़ों के विस्तार में लगाता है। तो इसलिए इसे कट करके और तब खाद देना ज़रूरी है। यदि आप ये सोच रहे होंगे कि खाद दे दिया जाए मिट्टी में और पौधे को ऐसे ही छोड़ दिया जाए, क्योंकि कई बार जब फूल थोड़े ठीक नज़र आते हैं हमें काट काटने में अच्छा नहीं लगता, या छोटी-छोटी कलियां बनी हैं तो हम वेट करते हैं कि शायद पौधा खिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अब काटने के बाद आप क्या करेंगे, दो-दो इंच की कटिंग ले लीजिए, ऊपर से फ्लावर हटा दीजिए और थोड़ा सा इसमें रूटिंग जेल, यानी कि कोई भी यदि रूटिंग जेल है तो वो आप लगा दीजिए, नहीं है तो एलोवेरा लगा करके उसी प्लांट में आप साइड में लगा दीजिए। आप देखेंगे कि महीने भर में ये ग्रो हो गया है। सिर्फ बरसात में इसे बचाना है, बरसात के बाद आप इसकी फिर से दो इंच की कटिंग लीजिए और लगा लीजिए। इस तरीके से ये पौधा परमानेंट पौधे की तरह ही काम करेगा। और ये जो फूल सूखे हुए आपके पास रह गए इन्हें आप कंपोस्ट में डाल दीजिए। हालांकि ये फूल यदि आपके प्लांट में ही ड्राई हो जाएंगे तो इसमें छोटे-छोटे बीज बनते हैं, बीजों से भी गुलदाउदी को उगाया जा सकता है। अब जिस पौधे को कट किया है आपने उस पर आपके पास यदि कोई फंजीसाइड है तो उसे एक चम्मच दे दीजिए, पानी में घोल कर स्प्रे कर सकते हैं, डायरेक्टली दे सकते हैं। यदि ये कुछ भी नहीं है, बस एक चम्मच राख पाँच से छः इंच के कंटेनर में डालिए। राख भी एक अच्छा फंजीसाइड का ही काम करता है।
ये देखिए, ये साफ़ है जो मैं दे रही हूँ। अब आपको क्या करना है, यदि आपके पास कोई भी तरह का कंपोस्ट है तो दो चम्मच आप पाँच से छः इंच के कंटेनर में डाल करके छोड़ दीजिए। पानी का ख्याल रखिए और इसे सेमी शेड में रख दीजिए। यदि खाद आप अभी नहीं भी देंगे तो कोई बात नहीं, पाँच से छः दिनों के बाद भी दे सकते हैं, लेकिन वर्मी कंपोस्ट देने से इसे पर्याप्त मात्रा में नाइट्रोजन मिलती रहेगी और ये अपने जड़ों का विस्तार करेगा और पौधा तैयार हो जाएगा।